माहरा स्टाखे लातूर जिल्ले में एहमदपूर तसिल में मन्याड नदी के तठ पर बसा हो एक चोटा सा गाउं सुनी गाउं शेंदरी और इस गाउं के भुमी पुद्र विश्नु बालाजी जाइफ है आर्मी में 17 साल सेवा करके अभी गाउं लोटे और बरसात में ही पुरा गाउं आपने भुमी पुद्र का स्वागत करने के लिए बस दोड़ चुका है अगत तमारों का अयुजिन क्या है रक्षब ग्रूप में जिहां आर्मी का एक रक्षब ग्रूप है जो सुख और दुख की घड़ी में साथ देने के लिए दोड़ता हुर्प के ज़ान में लगाए नारे इंटार प्षिंदा बाती है अगरों के घर कब आओगे लिखो कब आओगे के तुम बिन ये गर सुना सुना है संदे से आते हैं हमें तड़ पाते हैं जो चिठी आती है वो पूछे जाती है के घर कब आओगे के घर कब आओगे विश्नु बालाजी का स्वागत करने के लिए पुरा गाउं तो शाहिल था ही बस वरुन राजाने भी इतना पानी बरसाया देखो बाल बच्चे भीग ने लगे पानी में भीग रहे हैं विश्नु बालाजी जाय है और पूरा उसका परिवार भी खुसियों से मना रहा था ये सभी बाल बच्चे गाउं के सभी भाई बहन स्वागत के लिए सज्च रहे थे किसी की सांसों ने किसी की धड़कन ने किसी की जूडी ने किसी के कंगन ने गाउं के लोगों को इतना आनंद और भूर हो चुका परसात में ही वो नुठ्ट्य करने लगे हैं इतना अनंद और उतना जलोस कभी गाउं ने देखा नहीं था एक बस आपने भाई नहीं कंदे पर विश्नु को उठाया और नुठ्ट्य करने लगे हैं बस पानी बरस रहे उपर से और जूम जूम के नाचने लगे हैं विश्नु की मा सावित्रा माई अपने आखों से अपने बेटे का आनंद भिपूर समा रही हैं ये आनंद माने कभी ऐसे पहले देखा ही नहीं था कुझे जाती है के घर कब आओगे के घर कब आओगे लिखो कब आओगे के तुम बिन ये घर सुना सुना है हम फोजी इस देश की खड़कन हैं हर दिल का हम प्यार मा की तड़बन हैं हम फोजी इस देश की खड़कन हैं हर दिल का हम प्यार मा की तड़बन हैं पूरा करने चले हर बज़कन हैं